जीनियूस पर हम आपको लगाता है और गोज़ ओन कंट्री यानि केरल में किस तरीके से बारिश बार्ड और लैंड स्लाइट से तबाही आई है उसकी तस्वीरे दिखा रहे हैं मेरे सही होगी जैपाल शर्मा वहाँ पर पहुचे हुए हैं कोच्छी में मौजूद है और तस्वीर और हर खबर आप तक पहुचाने की जीनियूस की एक कोशिश है सीदे उनी कारू करते हैं जैपाल एक घंटा पहले हमारी बात हुई थी आपने कहा था बारिश से थोड़ी राहत मिली है इस समय राहत और बचाव का काम कितना आगे बढ़ा है क्या हालात है क्या कोई सुकून मिल पाया है पिछले एक घंटे में देखे अधिती इस वक्त मैं कोच्ची जीले के अलवा इलाके में खड़ा हूँ यह अलवा जो है यहां के शिव टेंपल के लिए बहुत मशूर है यहां पर लोग दूर दूर से शिव मंदिर में दर्शन करने के लाते हैं यह सामने में आप देखिए मैं अपने कैमरामेंस यह सामने में जो आपको एक इमारत डूबी नजर में आ रही है यह चोटा यह जरसल यह शिव का मंदिर है यह पूरी तरह से पानी के अंदर में चला गया है और अब यहां तक चल करके उस मंदिर के पास नहीं जाया जा सकता है और आज मैं बताओं आपको कि आज जो दिन ह है यह बहुत महत्पूर्ण दिन है क्योंकि केरल में एक बली तरपन होता है जिसको कहते बली तरपन बिल्कुल वैसा ही जैसे नौर्थ में पित्र तरपन किया जाता है पित्र पक्ष के दोरान आज वो दिन है और अमूमन इस कारी के लिए लोग केरल में या जो लोग केरल के बाहर रहते हैं वह अपने पित्रों का टर्पन करने केले यहाँ पर आते हैं और आज वो धिन है और अमूमन यह पूजा जो है यह सामने जो आता बना आपको इमानत नजर आ रही है इस जगा पर होती है लेकिन आज वहां नहीं हो रही क्योंकि यह पूरा इलाका पानी से भरा हुआ है और यह पूरी पूजा आज जो है सड़कों पर की जा रही है हम अभी आ रहे थे हमने देखा कि दोनों तरफ सड़कों के तरफ जो ऐसे लोग थे जो अपने पित्रों का तरपन कर निकला है वे थे वो तक यहां पर पानी इस जगह तक था लेकिन बारिश बंद होने के बाद पानी नीचे की तरफ गया है और यही बात अभी थोड़ी देर पहले डीजी के जो है फाइर एंड रेस्क्यू सर्विसेस के हिम चंदरन साहब उन से हमारी बात हुई उन्हों ने भी बताया कि यह प अधदली नेवी की को पूरी तरह से अलेट पे रखा इस पूरे दोरान लगभग 55-60,000 लोगों को अब तक वो रिस्क्यू कर पाए है जगा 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 और अभी बीच में इंटरॉप्ट कर रही हूँ आप कोची की जोन में खड़े हुए है मैं आप से जानना चाहती हू इड़ो की जिसे का जारा है सबसे ज़्यादा वर्स अफेक्टेड है उसको लेकर किस तरह का अपडेट आपके पास है चाहिए वो राहत बचाव से जुड़ा हो लोगों को इवैक्वेट करने से जुड़ा हो क्या जानकर है आपके पास क्या वहां पर भी बारिश रुग वह बिल्कुल फसे हुए है थोड़ी देर पहले हमें यह भी पता चला था कि यह जो केरल का ही जो इलाका है दरसल देश से भी और विदेश से भी सैलानी काफी आते हैं यहां पर जो लोग घूमने के लाए वे तो लोग भी फस गये थे हालां कि एरफोर्स की मदद से और आर् आफ और आतियाद बरतिया आगे थे तस्वीरों के लिए और जानकारी के लिए आपके पास आते रहेंगे और आपको शयद सभी को दुआ करनी चाहिए, खेरल में जो लोग इस समय फसे हुए हैं, भूले नहीं, तीन दिन में 29 लोगों की जान चली गई है.